नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल INDIAN BIKE। दोस्तों वीडियो के आखिर में आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ो, वहां पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। साथ ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि जब भी मैं कुछ नया वीडियो डालूँ आपको साथ ही साथ वो नोटिफिकेशन मिल जाए दोस्तों। तो आइए दोस्तों हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
Tvs Xl Comfort i touch start gold colour style headlamp fairing chrome leg guard cushion backrest dual tone seat silver oak colour panel chrome silencer guard. Easy to start use में आपको मिल रहा है i touch start, sneak braking technology, multiple start and stop, 30% battery savings, mobile charging facility, easy centre stand, silent start with ISG technology, easy on off switch. और साथ ही इसमें आपको और एक सेंसर मिल रहा है, Roll Over Sensor. हाँ बिल्कुल, विद इन थ्री सेकेंड में ये moped automatically engine cut off हो जाएगा जब ये गिर जाएगा। इसी के साथ आपको मिल रहा है LED DRL, petrol reserve indicator. Easy to ride में आपको मिल रहा है compact design, gearless, light weight, low turning radius, improve handle bar. Electricals में आपको मिल रहा है 12 volt 3 A H maintenance free battery, headlamp 12 volt 35 by 35 watt, tail lamp 12 volt 5 watt और ब्रेक लैम्प आपको मिल रहा है 21 वाट की, वो भी 12 वोल्ट। इस मोपेड की कार्ब वेट है 88 KG with tool kit and 90% of fuel, payload 130 KG, ground clearance 145 mm। इस मोपेड की टॉप स्पीड है 62 kilometre per hour, mileage 67 kilometre per litre. Engine oil आपको डालना पड़ेगा 900 ml, वो भी 10W30। इसी के साथ आपको मिल रहा है एक टूल किट एंड एक फर्स्ट एड किट बॉक्स। और दोस्तों देखिए इस मोपेड की क्या फिनिशिंग है और यहाँ पर देखिए आई टच स्टार्ट लिखा गया है। इस मोपेड की फ्रंट साइड सस्पेंशन के बारे में अगर मैं आपसे कहूँ तो फ्रंट में आपको मिल रहा है बोथ साइड में full metal heavy build telescopic spring long travel suspension. हाँ दोस्तों, इससे आपके हाथों में झटका बहुत ही कम लगेगा। आप यहाँ पर देखिए कितना बिल्ड मेटल है, हाई क्वालिटी। आप जब इसे सामने से देखोगे तो आपको भी बहुत ही पसंद आएगा दोस्तों। साथ ही इसमें आपको मिल रहा है big size 110 mm dia drum brake with SBT, मतलब कि सिंक्रोनाइज ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी जो टीवीएस के साथ आ रहा है। साथ ही इसमें आपको मिल रहा है full chrome finish spoke wheels और इसमें जो टायर का इस्तेमाल किया गया है 2.5 इंटू सिक्सटीन इंच का। देखिए यहाँ पर एसबीटी ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी का जो दो तार यहाँ पर है और ये है इसका टायर ग्रिप, देखिए बहुत ही दमदार। मोपेड की रियर साइड में दोनों तरफ ही आपको मिल रहा है 5 step adjustable swing arm with hydraulic shock absorber. देखिए इसे व्हाइट कलर में रखा गया है जिससे आंखों में पड़ता है। आप अगर यहाँ पर देखोगे तो देखिए इस तरफ भी व्हाइट है और यहाँ पर आप देखिए आपको यहाँ पर मिल रहा है 5 step adjustable rear shock absorber.
ऊपर की तरफ आपको एक हुक यहाँ पर मिल रहा है, देखिए फुल मेटल हुक स्प्रिंग के पास यहाँ पर ये रहा। इसे आपको सीधा करना है, ये उल्टा है, ठीक है। मोपेड की बैक साइड में भी full chrome finish spoke wheels, tube tyre 2.5 point five into sixteen inch का आपको यहाँ पर दिया गया है। देखिए वो भी टीवीएस का यहाँ पर लिखा गया है। साथ ही इसमें आपको मिल रहा है big size 110 mm dia drum brake with SBT technology और यहाँ पर आपको टायर प्रेशर मेंशन किया गया है। इस मोपेड के साथ आपको मिल रहा है बिल्कुल क्रोम फिनिश साइलेंसर गार्ड और यहाँ पर नीचे देखिए आपको मिल रहा है एक सेंटर स्टैंड और आगे हम अगर जाते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको मिल रहा है ऑक्सीजन सेंसर जो साइलेंसर के ऊपर यहाँ पर लगाया गया है और ये फिनिशिंग बहुत ही अच्छा है। किक एंड सेल्फ स्टार्ट के साथ आपको Engine में मिल रहा है 4 stroke single cylinder air cooled spark ignitions BS6 FI engine, displacement 99.7 cc, max power 4.4 PS at the rate 6000 rpm, 4.3 bhp, max torque 6.5 Newton meter at the rate 3500 rpm, bore 51 mm, stroke 48.8 mm, clutch centrifugal wet type, single speed gear box, filter paper filter elements. यहाँ पर देखिए एक फुट रेस्ट आपको दिया गया है और साथ ही डबल स्टैंड और सिंगल स्टैंड भी आपको इस मोपेड के साथ मिल रहा है। टीवीएस ने इस मोपेड के साथ दिया है ओ रिंग चेन, जिससे इसका लॉन्जिविटी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। एवरी 500 किलोमीटर के बाद आप इसे क्लीन एंड लूप ज़रूर करें दोस्तों। और यहाँ पर देखिए आपको एक कवर भी दिया गया है, पर ये फाइबर मेड है, मुझे लगता है बिल्कुल ठीक है, इससे टूटेगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए मेरे हाथों में है अब एक पेट्रोल लीड, इस मोपेड की पेट्रोल लीड। यहाँ पर आपको हुक को यहाँ पर मिलाना है और इसे आपको अंदर डालने के बाद इसे आपको इस तरह लॉक करना है, जिससे ये लॉक हो जाएगा दोस्तों। लेफ्ट साइड में येलो कलर में horn switch, side indicator switch और ऊपर यहाँ पर देखिए light high beam low beam और एक यहाँ पर देखिए सॉफ्ट हैंडल बार यहाँ पर दिया गया है। और राइट साइड में आपको मिल रहा है engine kill switch, on switch और इग्निशन स्विच और एक थ्रोटल ग्रिप जो भी बिल्कुल रबर मेड है, बहुत ही सॉफ्ट है ये थ्रोटल ग्रिप और ब्रेक भी बहुत ही सॉफ्ट। स्पीडोमीटर असेंबली में यहाँ पर आपको मिल रहा है एक मोबाइल चार्जर सॉकेट और साथ ही odometer, speedometer, turn signal indicator, high beam, ESIL मतलब कि electrical system indicator lamp, malfunction indicator और लो फ्यूल इंडिकेटर भी आपको यहाँ पर दिया गया है। दिन के रोशनी में आउटडोर में कुछ इस तरह लग रहा है देखने में, लेकिन हर एक चीज़ आपके आंखों में बहुत ही आसानी से आ जाएगा और बहुत ही क्लियर विजिबिलिटी भी इसमें है दोस्तों। तो मैं आपसे कहूँगा कि आप टेस्ट राइड ज़रूर करो इस मोपेड की, क्योंकि एक बहुत ही अच्छी मोपेड है और आपको ये बेहतर माइलेज भी देगी।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको मिल रहा है यहाँ पर ये हिस्सा पेट्रोल टैंक जो चार लीटर का है विथ रिजर्व। इसमें 1.3 लीटर रिजर्व कैपेसिटी है दोस्तों, टोटल चार लीटर टैंक है। और सीट आप यहाँ पर देखिए डुअल टोन सीट है जो देखने में बहुत ही खूबसूरत है और काफ़ी चौड़ा है। और यहाँ पर देखिए क्या स्टिच यहाँ पर किया गया है, बिल्कुल वाइट कलर धागे से यहाँ पर सिलाई यहाँ पर किया गया है जो देखने में बहुत ही आई कैचिंग है। मुझे तो ऐसा कुछ लगा। ये बैक रेस्ट भी बहुत ही सॉफ्ट है, इसे भी डुअल टोन यहाँ पर दिया गया है और सीट बहुत ही लंबा और चौड़ा भी है, जिससे आप इससे कुछ दूर तक आसानी से लॉन्ग ड्राइव भी कर सकते हो, ऐसा मुझे लगता है। फ्रंट साइड में यहाँ पर आपको एक प्लेटफॉर्म दिया गया, देखिए ये हिस्सा काफ़ी चौड़ा है, यहाँ पर आप कुछ भी कैरी कर सकते हो, कुछ भी हेवी चीज़, ठीक है। और यहाँ पर आपको जानना है इसमें आपको क्या टेक्नोलॉजी दिया गया है। Engine में आपको मिल रहा है ETFi technology comes with OBDI technology, जो आपको देगा 15% more mileage, excellent power and pickup. और अगर कुछ आपको चेंज भी करना है इस मोपेड पे, वो भी 12,000 किलोमीटर के बाद, उससे पहले नहीं, मतलब कि बहुत ही लो मेंटेनेंस ये मोपेड है। और आपको वो मालूम है ना Roll Over Sensor, हाँ बिल्कुल, जब ये मोपेड ऑन होते समय गिर जाएगा या फिर रोल हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली Engine कट ऑफ हो जाएगा विद इन थ्री सेकेंड। इस मोपेड पे 12 वोल्ट डीसी हॉर्न का इस्तेमाल किया गया है और एक showroom price in my district Berhampur Murshidabad Berhampur TVS showroom 46,968 now. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और आप मेरे साथ इसी तरह जुड़े रहे अगले वीडियो आने तक। Thank you.